नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2020 जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था आईटीआई का ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल फर्स्ट ईयर का, उसी का ये हमारा ऑफिशियल पेपर है। ठीक, तो उसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें कि इसका जो एग्जाम पैटर्न था कुछ इस तरह से था कि जो आपके ट्रेड थ्योरी थे इससे आपके 40 क्वेश्चन पूछे गए थे, और जो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल था इससे आपके 20 क्वेश्चन पूछे गए थे, और जो वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस था इससे आपके 20 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो टोटल 80 क्वेश्चन पूछे गए थे फर्स्ट ईयर में। ठीक, तो ये हो गया आपका। अब देखिए क्वेश्चन किस तरह से आए थे, आज इसके बारे में हम लोग देख लें। तो देखिए यहाँ पर ये ए I T T exam 2020 student answer sheet है ये आपका। अब यहाँ पर देखिए इसे हम थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखे। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, what type of sectional view in the given below figure show. नीचे दिए गए चित्र शो में किस प्रकार का अनुभागीय दृश्य दिया गया है। तो ये जो अनुभागीय दृश्य दिया गया है ये आपका कहलाता है ब्रोकन सेक्शन। तो ब्रोकन सेक्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है, when a surface is inclined to the plane of projection its projection will, यानी कि जब एक सतह प्रक्षेपण के विमान के लिए इच्छुक होती है तो इसका प्रक्षेपण क्या होगा। तो इसका देखिए प्रक्षेपण होगा नॉट हैव ट्रू डायमेंशन, यानी कि सही आयाम नहीं है। अब यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है, what is the name of the sign. ये जो साइन दिख रहा है फिगर, ये कौन सा साइन है। तो ये आपका स्कूल का, यहाँ पर देख सकते हैं एक लड़का है आपका, ये आपका स्कूल का हो जाएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है। तो चौथा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, which drawing equipment has the combined function of T square set square scale and protractor as a whole unit. किस ड्राइंग उपकरण में एक पूरी इकाई के रूप में T square set square scale और प्रोटेक्टर का संयुक्त कार्य है। ये होता है आपका ड्राफ्टिंग मशीन। तो drafting machine option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन है कि how many number of sides are in the decagon, यानी कि एक डेका डेगान में डेकागान में कितने पक्ष होते हैं। तो इसमें होते हैं डेकागान में आपके 10 साइड, यानी कि 10 पक्ष होते हैं। छठा क्वेश्चन है, which is A two size in the engineering system of paper size. कागज के आकार के इंजन में ए टू आकार कौन सा होता है। तो देखिए ए टू आकार जो होता है वो होता है चार सौ बीस एम एम गुणे पाँच सौ चौरानवे एम एम। ठीक, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है यहाँ पर, which is a practical application of involute curve. कौन सा वक्र वक्र का एक व्यवहारिक अनुप्रयोग है। तो यह होता है आपका गियर टूथ प्रोफाइल। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, गियर टूथ प्रोफाइल।
अब देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है कि what name the curve traced out by a point on the circumference of a circular that roll outside another circle of larger diameter. एक वृत्त की परिधि पर एक बिंदु द्वारा निकले वक्र का नाम क्या है जो तार व्यास के दूसरे वृत्त के बाहर घूमता है? तो इसका है एपिसाइक्लॉइड। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, एपिसाइक्लॉइड। अब है यहाँ पर नौवां question, what is the chord perpendicular to the axis of hyperbola. Hyperbola की धुरी के लिए लंबवत क्या है? ये होता है डबल ऑर्डिनेट, यानी कि double ordinate option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है कि identify the following scale in the figure. ये जो फिगर दिख रहा है आपको ये कौन सा है? तो ये आपका फिगर है वर्नियर स्केल, वर्नियर पैमाना यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है which method of free hand sketching is show in figure. Free hand sketching की कौन सी विधि चित्र में दिखाई गई है? तो ये जो दिखाया गया है यह मल्टी व्यू दिखाया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, मल्टी व्यू। बारह नंबर क्वेश्चन है which method of free hand sketching is show in figure. Free hand sketching की कौन सी विधि चित्र में दिखाई गई है? तो यह है आपका पर्सपेक्टिव परिप्रेक्ष्य, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर तेरह नंबर का क्वेश्चन है which method of free hand sketching is show in figure. तो ये जो फिगर दिखाया गया है यह आपका ऑब्लिक प्रक्षेप है, तो ऑब्लिक है, यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर जो था ये आपका था पर्सपेक्टिव था और नीचे जो है आपका ये आपका ऑब्लिक है, परोक्ष है। देखिए यहाँ पर है चौदह number question, which method of free hand sketching is show in figure. तो ये जो फ्री है ये आपका आइसोमेट्रिक है, सममितीय है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है which is the most common application for development of surface. विकास के लिए, सतह विकास के लिए सबसे आम आवेदन कौन सा है? तो इसके लिए जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सीट मेटल कंस्ट्रक्शन, सीट धातु निर्माण। सोलह नंबर क्वेश्चन है with which method of instruction of solid in show in the figure. ठोस के प्रतिच्छेदन की किस विधि को आकृति में दिखाया गया है? तो ये दिखाया गया है कटिंग प्लेन मेथड, समानांतर रेखा विधि। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है the study of intersection of surface help in. सतहों के प्रतिच्छेदन का अध्ययन किसमें मदद करता है? तो यह मदद करता है सीट मेटल वर्क में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है what is name of given project object. ये जो ऑब्जेक्ट दिया गया है इसका नाम क्या है? तो ये आपका इलिप्स है।
अब देखिए यहाँ पर 19 नंबर का क्वेश्चन है, what is name of object as shown in figure. आकृति में दिखाए अनुसार वस्तु का नाम क्या है? इसका जो नाम है यह है आपका सिलेंडर, ये आपका सिलेंडर है। 20 नंबर क्वेश्चन है, the planes are formed when any three dot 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 point are joint. किसी भी तीन अंकों में शामिल होने पर प्लान का निर्माण होता है, तो ये होता है नॉन कोलिनियर। अब 21 नंबर का क्वेश्चन है, what is the linear sorry what is the inner most part of screw thread. Screw thread का सबसे भीतरी हिस्सा कौन सा है? तो स्क्रू थ्रेड का जो सबसे भीतरी हिस्सा होता है वो रहता है रूट। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 22 number question, what is the width of hexagonal nut. Hexagonal nut की जो चौड़ाई होती है कितनी होती है? तो 1.5 डी प्लस थ्री एम एम होता है हेक्सागोनल नट की चौड़ाई। अब यहाँ पर 23 नंबर क्वेश्चन है, when Teflon is used for bearing. Bearing के लिए टेफ्लॉन का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? तो देखिए बियरिंग के लिए टेल टेफ्लॉन का जो इस्तेमाल किया जाता है वह लो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, घर्षण का कम गुणांक के लिए किया जाता है। 24 नंबर क्वेश्चन है, what is addendum in spur gear. Spur gear में अडेंडम क्या है? तो देखिए स्पर गियर में जो अडेंडम है वह आउटसाइड डायामीटर है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, आउटसाइड डायामीटर। 25 नंबर क्वेश्चन है, what is called number of teeth on a wheel per unit on its pitch diameter. इसकी पिच व्यास प्रति व्हील पर दांतों की संख्या को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है diameter, diametric pitch. तो डायमेट्रिक पिच यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 26 नंबर क्वेश्चन है, what are the two kinds of access memory. Memory के दो प्रकार कौन सी होती हैं? तो ये होता है आपका रैंडम एंड सिक्वेंशियल। रैंडम और sequential, option number B correct हो जाएगा। 27 नंबर का क्वेश्चन है, printer resolution is measured by the number of. Printer resolution की संख्या किससे मापा जाता है? तो यह मापा जाता है डॉट्स पर इंच से, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, डॉट्स पर इंच। 28 नंबर क्वेश्चन है, which of the following storage device can store maximum amount of data. निम्नलिखित में से कौन सा स्टोरेज डिवाइस अधिकतम मात्रा में डेटा स्टोर कर सकता है? तो यह रहता है hard disk, option number B correct हो जाएगा। 29 नंबर क्वेश्चन है, what you can not create from the offset command. आप ऑफसेट कमांड से क्या नहीं बना सकते हैं? तो जो वर्टिकल स्ट्रेट होता है इसे हम लोग नहीं बना सकते हैं। 30 नंबर का क्वेश्चन है, what is denoted by the weld symbol. Weld symbol या वेल्ड प्रतीक द्वारा क्या दर्शाया गया है? क्या दर्शाया गया डबल साइड फिलेट ज्वाइंट। ठीक, 31 नंबर का क्वेश्चन है, what is the another name of circlips. Circlips का दूसरा नाम क्या होता है? इसका नाम होता है रिटेनिंग रिंग्स। तो रिटेनिंग रिंग्स यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 32 number question, what is the angle of return bend fitting. Return bend fitting का कोण क्या है? ये जो है ये आपका 180 डिग्री होता है। 33 नंबर क्वेश्चन है, what is the diameter of rivet hole in comparing with nominal diameter of rivet. Rivet के नॉमिनल व्यास के साथ तुलना में रिवेट होल का व्यास क्या होगा? तो यह मोर देन यानी कि ज़्यादा होगा।
Which flame is suitable for cutting operation, cutting operation के लिए कौन सी लौ या ज्वाला उपयुक्त होती है? तो इसके लिए होता है oxidising flame. Option number A correct हो जाएगा। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, which flame is suitable for welding ferrous metal copper and aluminium alloy. लौह धातु तांबा और एल्युमिनियम मिश्र धातु की वेल्डिंग के लिए कौन सी लौ उपयुक्त होती है? तो ये उपयुक्त होती है neutral flame. Option number C correct हो जाएगा। What is the lancing operation, lancing operation क्या है? तो देखिए ये जो ऑपरेशन है ये है आपका कि cutting a sheet of metal part of its length and bend the cut off portion. इसकी लंबाई के धातु के हिस्से की एक सीट काटकर काटे गए हिस्से को मोड़ें। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, which enters in the cylinder of an S I engine. एक पेट्रोल के सिलेंडर में क्या प्रवेश करता है? क्या प्रवेश करता है? Mixture and petrol and air, mixture of petrol and air, petrol और वायु का मिश्रण। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, where interchangeability is normally applied. आमतौर पर इंटरचेंजेबिलिटी कहाँ पर अप्लाई की जाती है या लागू होती है? ये होता है मास प्रोडक्शन में, बड़े पैमाने पर उत्पादन जहाँ पर होता है वहीं पर इंटरचेंजेबिलिटी अप्लाई होती है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which coupling is used when the shaft are intersecting. जब शाफ्ट इंटरसेक्ट करते हैं तो उस समय किस कपलिंग का उपयोग किया जाता है? तो उसके लिए यूनिवर्सल कपलिंग का यूज किया जाता है। चालीस नंबर का क्वेश्चन है, which is use to join flange in flange coupling. निकला हुआ किनारा युग में युग्मन में पंद्रह ज्वाइन फ्लैग का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो यहाँ पर कुछ दिक्कत लग रहा है क्वेश्चन में, ठीक, बट इन्होंने आंसर नट एंड बोल्ट दिया है, तो हिंदी यहाँ पर गलत दिया हुआ है, ठीक। आप यहाँ पर इंग्लिश देखिए, which is use to join flange in flange coupling. तो यहाँ पर हम लोग नट और बोल्ट की सहायता से फ्लेंज कपलिंग में फ्लेंज को ज्वाइंट करते हैं, और ये जो है ये आपका हिंदी गलत दिया है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, व्हाट आर फंडामेंटल यूनिट. जो मूलभूत इकाइयाँ हैं कौन कौन सी हैं? तो आपको देखिए यहाँ पर लेंथ, मास और टाइम, ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, what denotes capital M in M K S system. M K S system में कैपिटल एम क्या बताता है? तो देखिए एम जो होता है मीटर को बताता है, के किलोग्राम को या सेकंड को बताता है। Forty three number question, what is the product of zero point zero zero three into zero point five M. देखिए जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन गुणे जीरो दशमलव पाँच का जो गुणनफल होगा तो तीन पच्चीस पंद्रह, चार अंक पे दशमलव लगेगा, option number B correct answer हो जाएगा। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, convert zero point four five six decimal fraction into percentage. Zero दशमलव चार पाँच छः दशमलव भिन्न को प्रतिशत में बदलेंगे, सौ का गुणा करेंगे तो पैंतालीस दशमलव छः आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, which metal contains iron as a major content. इनमें से किस धातु में प्रमुख सामग्री के रूप में लोहा होता है? तो फेरस मेटल में आपका लोहा होता है, नाम से स्पष्ट है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, which mechanical property of a metal offers resist to electric deformation in a cutting tool. धातु की कौन सा यांत्रिक गुण एक काटने के उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोध प्रदान करता है? यह प्रतिरोध प्रदान करता है हार्डनेस यानी कि कठोरता।
47 नंबर क्वेश्चन है, which alloy steel is using for make precise instrument. किस मिश्र इस्पात का उपयोग कीमती उपकरण बनाने के लिए किया जाता है? तो कीमती उपकरण बनाने के लिए यूज किया जाता है इनवार स्टील। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 48 नंबर क्वेश्चन है, what is called mass per unit volume of a substance. किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है डेंसिटी। आपको भी पता होगा कि घनत्व इक्वल टू होता है द्रव्यमान बटा आयतन। 49 number question, what is called if a body passes only magnitude और साइज एलोन। जिस वस्तु में परिमाण या साइज होता है उसे क्या कहते हैं? जिसे कहते हैं स्केलर क्वांटिटी यानी कि अदिश राशि। 50 number question, what is the value for specific heat of water. पानी की विशिष्ट ऊष्मा का मान क्या है? तो देखिए पानी की विशिष्ट ऊष्मा का जो मान होता है वह एक होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, एक। 51 नंबर का question, what is the boiling point of water in Fahrenheit scale. Fahrenheit scale में पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो देखिए फ़ारेनहाइट स्केल में जो पानी का क्वथनांक होता है वह 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। 52 नंबर क्वेश्चन है, calculate the amount of heat required to raise the temperature of 85.5 gram of sand from 20 degree Celsius to 35 degree Celsius. Specific heat of sand equal to 0.1 दिया है। तो 20 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस तक 85.5 ग्राम रेत इक्वल टू दशमलव एक का तापमान बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या होगी? तो ऊष्मा की जो मात्रा होगी यहाँ पर एक सौ अट्ठाईस दशमलव दो पाँच जूल होगी। अब देखिए तिरपन नंबर क्वेश्चन है, what is the unit of current. धारा की इकाई क्या है? तो धारा की इकाई होती है ampere. 54 number question है, which is very good conductor. सबसे अच्छा चालक कौन सा होता है? तो कॉपर जो है ये आपका सबसे अच्छा चालक है। कास्ट आयरन जो होता है आपका भंगुर होता है। 55 number question, what is the resistance of an electric iron if the rating of electric iron is two two zero volt and five double zero watt. यदि एक इलेक्ट्रिक आयरन की रेटिंग 220 वोल्ट है और 500 वाट्स है तो उसका प्रतिरोध क्या होगा? तो इसका प्रतिरोध होगा छियानवे दशमलव आठ ओम। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, what is the side of a square whose area is six two five M M square. एक वर्ग की भुजा क्या होगी जिसका क्षेत्रफल 625। देखिए वर्ग है तो वर्ग का क्षेत्रफल 625 दिया और वर्ग का जो भुजा होती है ए होती है और वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर इक्वल टू दिया है 625, तो ए का मान पूछा है तो कितना होगा अंडर रूट 625 यानी कि 25। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 57 नंबर क्वेश्चन है, what is the perimeter of scalene triangle having side of 40 M M, twenty M M and twenty eight M M. उस विषम त्रिभुज त्रिभुज का परिमाप क्या होगा जिसके भुजाओं की माप 40, 20 और 28 एम एम है। तो 40, 20 और 28 एम एम जो है ये आपका क्या हो जाएगा कि यही इनका योग कर दिया जाएगा तो हमारा परिमाप हो जाएगा, क्योंकि जो त्रिभुज का परिमाप होता है वह तीनों भुजाओं का योग होता है। 58 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of fixed और supporting point of a lever. Lever के फिक्स एवं सपोर्टिंग पॉइंट का नाम क्या है? तो यह है फलक्रम।
अब 59 नंबर क्वेश्चन है, which is example for first order lever. First order lever के लिए कौन सा उदाहरण है? जिसके लिए a pair of scissors, scissors का एक पेयर। 60 नंबर का क्वेश्चन है, what is the value of theta if sine theta equal to under root three by two. तो साइन कितने अंश का मान अंडर रूट थ्री बाई टू होता है? तो साइन 60 अंश का मान अंडर रूट थ्री बाई टू होता है। 61 नंबर क्वेश्चन है, after receiving interview call what is the next step. साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद अगला कदम क्या होता है? तो वह साक्षात्कार में जाए, यानी कि appear at the interview. 62 number question है, which one is not a vowel. कौन सा एक स्वर नहीं है? तो आपको भी पता होगा ए ई आई ओ यू जो होते हैं ये हमारे स्वर होते हैं, और जो यहाँ पर आपको एफ दिख रहा है ये हमारा वावेल है, सॉरी वावेल नहीं, वावेल नहीं है, ठीक। ये हमारा क्या है, ये व्यंजन है, ठीक, स्वर नहीं है बल्कि व्यंजन है एफ। 63 नंबर क्वेश्चन है, word that is pronounced the same as another word but different in meaning is called. वह शब्द जो किसी दूसरे शब्द के समान होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे हम होमोफोन सब कहते हैं। 64 नंबर क्वेश्चन है, an illegal activity committed on the internet is called. Internet पर की गई अवैध गतिविधि को क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है साइबर क्राइम, यानी कि अपराध कहा जाता है। 65 नंबर क्वेश्चन है, for short distance which network type should be used. छोटी दूरी के लिए किस नेटवर्क प्रकार का यूज किया जाता है? जिसके लिए किया जाता है लोकल एरिया नेटवर्क, यानी कि लान का यूज किया जाता है। 66 number question, in which orientation the text is printed length wise. किस ओरिएंटेशन में टेक्स्ट लंबाई वार प्रिंट होती है? यह प्रिंट होता है पोर्ट्रेट मोड में। 67 number question, the expansion of W A N is, यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क का फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा था, तो wide area network option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 68 नंबर क्वेश्चन है, dedication to a particular work is called. किसी विशेष कार्य के लिए समर्पण को क्या कहा जाता है? जिसे कहते हैं कमिटमेंट। 69 नंबर क्वेश्चन है, गोल्स आर कैटेगराइज्ड एज, लक्ष्यों को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो देखिए जो भी लक्ष्य होते हैं वह अल्पकालिक और दीर्घकालिक यानी कि short term and long term के रूप में परिभाषित किए गए हैं। 70 नंबर क्वेश्चन है, which one is considered to be a poor communication. किसको पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है? तो मैसेज इज एम्बिगियस, यानी कि संदेश जो आप दे रहे हैं अगर वह अस्पष्ट है तो वह पुअर कम्युनिकेशन है, यानी कि आप किसी को समझा रहे हैं, अगर आप समझा नहीं पा रहे हैं तो आपका पुअर कम्युनिकेशन है, ठीक। 71 नंबर क्वेश्चन है, money invested in purchasing of raw materials, payment of wage and salaries, rental, electricity ETC comes under. कच्चे माल की खरीदारी, मजदूरी और वेतन, किराए, बिजली आदि के भुगतान में निवेश किया गया पैसा किसके अंतर्गत आता है? तो वर्किंग कैपिटल, कार्यशील पूंजी के अंतर्गत आता है। 72 नंबर क्वेश्चन है, what approach is use to gain access to foreign market and quickly promote to an organisation interest. विदेशी बाजारों तक पहुंच प्राप्त करने और संगठनों के हित को जल्दी बढ़ावा देने के लिए किस दृष्टिकोण का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है ज्वाइंट वेंचर।
संयुक्त उद्यम को यूज किया जाता है। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, the expansion of ATM is, ATM का विस्तार क्या है? तो ऑटोमेटेड टेलर मशीन एटीएम का फुल फॉर्म है। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one of these document is not acceptable for fulfilment of KYC norm. KYC मापदंडों को पूरा करने के लिए इनमें से कौन सा दस्तावेज स्वीकार नहीं है? तो ये इनकम सर्टिफिकेट जो आय प्रमाण पत्र है वही स्वीकार नहीं है। तो तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, at what decibel sound becomes hazard noise pollution. किस डेसिबल पर ध्वनि खतरनाक ध्वनि प्रदूषण बन जाती है? यह रहता है एबव एट्टी डेसिबल, अस्सी डेसिबल से ज़्यादा पर क्या होती है, जो ध्वनि होती है वह ध्वनि प्रदूषण के अंतर्गत आती है। Vibration and radiation comes under, कंपन और विकिरण किसके अंतर्गत आते हैं? तो यह फिजिकल हैजर्ड यानी कि शारीरिक जोखिम के अंतर्गत आते हैं। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, under factory act the workers weekly hours should not exceed more than. Factory act के तहत साप्ताहिक रूप से काम करने वाले कर्मचारी को किससे अधिक नहीं होना चाहिए? तो फोर्टी एट आवर्स से अधिक नहीं होना चाहिए। Seventy eight number question, which one of the following is an air pollutant. तो कौन सा एयर पोल्यूशन है? तो यहाँ पर air pollution carbon monoxide CO है। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, total number of popular quality tools are, लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की कुल संख्या कितनी है? तो सात है। देखिए यहाँ पर अस्सी नंबर क्वेश्चन है, which formula is correct to quantify the quality. कौन सा फार्मूला सही है? तो Q equal to P by Q, option number A यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यही था हमारा ऑफिशियल पीडीएफ जो कि प्रीवियस ईयर का था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.